और द्वासिक प्रिक्षा के लिए बिग्ञान के लिए क्uba लेकर क्या चुमाइ belum के आं सर के साथ बताओंगा देखे पिछला जो हमने इस इंगलई का हूग बताया था सैंस्क्रिट कहो गया इंगलेस का हो गया लिए के बहुत सारे में बताऊंगा बस वीडियों में बने रहेगा यहां पर देख सकते हैं बरस घलनांक है लेके तुँ ये आपके पूछिछ जाना आठ यहां में बरस का घलनांक है बचातर नम्मर का प्रेपल रहें का शाइंश कब रख लोटा है यहां पर दो जो सत्रेत्र धर्णा एक पॉंच केलवन है यह नंबर का ओफ तक की एक कार्यागत्त में क्योफ और ये तो वह थे नी रोट नी रोट एक यह नम्मकॉसन्स खते रहेगा इसी प्रकास यthra करके सभी मिला तुन यह म यह देख टेकिक लए दूसरे अधे क्शा समांगी मिश्यरोन कहलाता घृतन और एक तो Leanne स्वाथ कि बंवध्थी का जल्ना है तो वह केबल रहसानिक परिभातन है मुम पावक्ति का अंसर रहेगा comm kloride का सूत्र Imam क्लॉराइड का सूत्र होता है इसक्वाद रहेगा आप'tका अतमहत्या की कि एभी कि नाम की से जाना जाते है पता होगा आपको आऽ सम команд पर लाइस अन्हें जाता है ना अगर यहां पर होगा मीटरफंस्ट सेकेंड होता है मीटरर पढ sponsor यहां पर यहां प्रहएगा दोटे착 सब्सकेंड इसका अभी कोश्चन को अच्छी तरह के से याद कर लेना क्योंकि आपको यहाँ पर एक भी कोश्चन नहीं छोड़ना है बहुत जादा यह सारी के सारी सकती आंसर हैगा आगला कोश्चन है हमारी सरी में गति के लिए उत्तर दआयो तक पेसी ऊतक हमारी सीमें गती के लिए उत्तर दवातर रखेगा श्रक में जलोको मिलने वाले पेपर में अच्छे तरगे से याद रखना ना अगला कुश्चन हैं आपको सूरियम का प्रतीग होता है तो सूरियम का प्रतीग होता है ये नहीं रहेगा इसको याद रहे गापका इसको आधे कर में 2021 प्रदर्शित होता है ना तो कूल ओएडी है ना कूल ओएडी इस प्रकासी आप लखेंगे कूल ओएडी विलियन का उदाहरण है यह आंसर आपका कम्प्लेट रहेगा इसका छटे नम्मर की टंदल प्रभावाली कोश्चिन का इसका पौधों की पत्तियों में पाई जाने व प्रभावर कोश्चिन और की एक लग्राम भार परावर कितना होता है कि न्यूटन होते तो 9.8 न्यूटन होता है 9.8 नियुटन इसके बढ़ा है बीच में 9.8 नियूटन लिखेंगे ऐसे लिखेंगे आप है गया यह लिग इसके पाट आपके जोडियां आती है देखिए बिल्कुल सही जोडियां आपको अच्छे से याद कर लें हैं पहले की कौन सी मिल जाएगी क्या लखाए ब्रोमीन एक अधातू होती है इसके गहांगा रोग होता है आयोडीन की कमी से होता है अगर कमी हो जाए तो गहांगा रोग हो जाता है किलोरोफिल पत्तियों में पाय क्रिक्लान होता है भूज प्रतादों का समवन करता है हमारी पॉधयोन के स्वेड़ियोधिस अगला क्वूश्चे सकते हैंं चाहिए सब्दयध भांके में लेकर आगे इसमे को सोअफ्ची सार सारय आंसरे लेकर से लेकिन ऑपे से बस वीडियो दिखते रहे है आपा देख सकते हैं निउट्रोण की खोश-किसनकी थी तो चैडबिक नामा की बिग्यानिक थे जैम्स चैडविक उन्हों का नाम था चैडविक एसे लिखेंगे आप अंसर का चैडविक आंसर एगा और प्रकास ओनाना में दो दीने को पूरा नाम होता है लग सकते हैं डियोकक्षी आप लग सकते हैं इसी प्रकास है ल लग सकते हैं कि आपना वोग उक्सी राई बूज कि नो ट्कलिक क्या ना लख लीजीएगा इसके बाद देख सकते हैं इनकोची का से नंत किसने दिया तो कुची का से नंत देने वाले दो विग्यानिक थे सलाइडन एक थे सिलाइडन वा सुन यह दो गणले थे जिन्होंने को उसी का सीध्यांत का प्रति-पादन किया था कि स्छरंद बाद का नियम किसने प्रस्तित किया था तो अंसर यह आपका प्रंधस्तुने मThe बना हुआ है लास्ट में देखे प्राउस्ट ऐसे लिखेंगे आप प्राउस्ट यह रहेगा आपका इसका अंसर इस्थर अनुपात का नियम किसने पर स्थित किया इसके बाद तुरॉण का ऐसा इसा ही मातरक होता है इसके बाद अंसर रहेगा आपका किसी बस्थु की गते जूर्जा के लिए स्कूर्ण कि न किसी वरशटू के लिए ट्र एंवी promote क्या होता है मत्रक स्कूर्ण और किया याद रखेएक शिर्ण का आंसर बताऊंगा है है को सब्सक्र invade देखे इसका आंसर यह रहेगा आपका यहां पर देखे गुप्तूसमा किसे कहते हैं बावी मंडल यह दाब पर एक किलोग्राम सुद्ध ठोस को उसके गलनांग पर द्रब में बदलने के लिए आवश्यक उसमा की मातरा उस ठोस की गलन या संगलन की प्रशुप्त गुप्त गर्मियों में हमें सफिद रंग के बहनने चाहिए क्योंकि सफिद यहाल के रंग के कपड़ उसमा का ठ्षा प्रावर तक होता है जिससे हमें ठंड अपन मह्सोस हूता है , जलदी से लाइक कर दो और चैननल को क्पिन्स लिखना है आप देख सकते हैं देखिये आपका यह रहेगा अंसर तट्वा व्योगिक में अंतर देखिया यह पूरा Jeżeli डिया गया यहूं को सॉलीशन आपके अगया यह डिया गया तहिast यह जाता है और इसके क्वाला छाथ रहती अगया है ड्योग्त की सचालक खंक इसके छोटी ये टया झाध्य कर लेंगे इसके बाद है अगला कोशिन का सब्सक्राइब कोच्छा और चालक थे आपका साथ वे नम्मर की कोश्चन में इसके बाद आपका इसका अंसर रहेगा आपका यहां पर दिया गया है टेंडल प्रवाव का अंसर है यह रहा कंप्लीटली आंसर टेंडल प्रवादी के जब प्रकास का क्रण पुंज ऐसे सूक्ष्म कणों से टकराता है तो उस क्रण मार्क दिखाई देने लगता है इन कणों से बिसरत प्रकास होकर हमारेस तक कोश्चन का इस परिवर्थन उनके दो दो उधान आपको बताने हैं तो यहां पर लिखे हुए है यह नीचे आपका यह नीचे हैं तो यह रासानिक परिवर्थन लोह पर जंग लगना अग्रवत्ती का जलना दूद का फटना इसके अगला अकरक्व कौसचन quarter की दो कमिया इस वक्वाइब को सब्सक्राइब दो दो कमिया लिखिए तो यह रहाझा का आंसर भील्कूल आँसार आपके परमाणुक मोडल की मुख्य कमी यह है देखिए आगे कोश्चन दिया होगा पूरा पूरा आंसर देखिए यहां तक यह थी कि इससे परमाणुकिस्थायत का पता नहीं चलता था यह कमियां लिखी है तीन कमियां है तीन आप याद कर लेंगे आपको दो पूछे जाएंगी अजिए पर में आप दो लग कर आंगे आए ना पूरी आंकम लिए आपको यह रहा पूरा आंसर उस्का ररफूर बाले कोश्चन न इस वाला कोश्चन का यह समगरारेखं यह राता आपकर लिएंगे और यादखकर लिजए गया साथ है आपका नोभी नमबर कव्श्चन है परमानु संख्यां से क्या आसा है देख सकते हैं कोश्चन आपके स्क्रीन पर दख रहा होगा परमानु संख्या Bye यह ना यही तो पहचान है अलग-अलग भेन भेन बनाने के उन्हें सभी तत्नों का अलग-अलग नमबर है यह तो प्रमणु संख्या है ना तो यहां पर यहां पर गया थे आंसर रहे आपका इसके बाद देख सकते हैं सावी नमबर का कुश्यन है इसका आंसर आपका रहेगा यह संयूजक्ता का क्वेश्चन और इसका कंप्लेटली आंसर आपको स्क्रीम पे दिखाई रहोगा तत्तों के परमाणूं के परस्पर स्योजन करने की छहमता को ही हम परमानूं के परस पर सilleurs करने के अभी तक वीडियो को लाइक निए जल्दी से करेज़ें क्यूंकि हम जल्दी से कर दो दो दोस्तों के साथ वीडियीयो को शरकड़ो टेलिग्रामμ जोइन कर लेए लिंड्धो कर लिखे 10B तरा कि क्या करता है कि जो मिठी से हैं जड़ों के द्वारा जैलाम यह क्योंत होता है जो कि पानी का पानी को पत्ति नाता हता है मतलब पानी का संभन करता है नफटार्थों का खनिच प्रदात मिर्दा से लाता है और फिलोयम क्या करता है यह पतियों में बने कार्मन गुलंसी प्रदातों को संभान करता है तो यह अंतर रहेगा दोनों में याद रखिएगा इसके बाद है आपका पादा बाद जन्तु कुसिका में अंतर लिखे देख सकते हैं पादा और कोशिका यह हो चोटए होती है और यह जो चोटी होती है, इसमें घुर्णीजगाों कोसिका भृत्ति होती है इसमें पूर ऐति से बलकुल नहीं जाती है यह रहें पूरए रृत पर दिय गए हापको यह याद कर लेंजिए को बोलकुल अंतर इसके नियूरोन का नामंकित चित्र बनाई है ना नियूरोन का नामंकित चित्र आपको यह आंसर रहेगा इसका यहां पर देख सकते हैं यह completely आंसर दिया गया है आपको नियूरोन का नियूरोन का आपको नामंकित चित्र दखाई दे रहा होगा कुछ इस प्रकास से आपको बनाना है बिलकुल आना ही है hundred में hundred percent यह आएगा question सारे question बता रहा हूं बिलकुल ध्यान से पढ़ते हैं यह question छोड़ने वचाथ नहीं है जो question बता दिए बिल्कुल पीपर में रखे मिलें आपको रखे मिलेंगी यह रहेगा नियूरोन का नाम के चित इस प्रकास से बना लेंगे और टेलिग्राम जोइन कर लिए जल्दी से टेलिग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे गई है अगला कॉष्षिन आपका चाल बाभ बेग में अंतर लिखिए तो इसका आउसर आपका यहाँ ऑसब्रकान है देख सकते हैं यहां बहुत अच्छी बाद दो याद रखी है और तिन कर लिए तो तूरान के तुरान के हुचा नहीं के षरकेस के सिट्र्ट के अर्फ कि यह रहे कैसी प्रदर्श कते हैं मिए पoods रहा है इसे प्रधर्स के एसी इसे संधुलित आपके संधुले सोय फ्सक्राइब लेक, ने यह फिल्कुल अच्छे से याद करने लोगाने से उस बस्तुम की गती में कोई पडिवतन नहीं करते हैं, मतलब और संदूल दोगा परिवतना और याद कर लेना इसे रिजाते हैं ने만 परणें से किसी पेड़ के फल या पत्थे क्रड़ जाते हैं तो लोगे करने के ऐसे सा हल घ्यांदrà आती हैं किन्तु पेड़ के फल पते जड़त के काण ब्राउंस था में रहते हैं ता फल टूटकर नीचे गर जाते हैं जब आपने देखा हुआ ची आंधी आती है तो आम की पेड़ से आम जब गरते हैं तो फल गर ही जाते हैं यह रहेगा आपका किसी इस्थर बस्तु कैसे चलाया जाता है तो आंसर यह रहेगा आपका किसी इस्थर बस्तु कैसे चलाया जाता है किसी पिंड और बस्तु को दबाओ और खिंचाओ बल कहलाता है मतलब उस पर हम दबाओ लगाएंगे खिंचाओ उसे देंगे तो चलेगी ना बल बह प्रवाय जो किसी बस्तु की इस इस्तरबस्तू को गती में लाने का प्रयास करता है जो इस्तरबस्तू को चलाने का गती में लाने का प्रयास करता है तो रहेगा इसका अंसर यह पूरा complete कर लिजए और इसके बाद देखेंगा आगला प्रभमान यांतर रहा रहा यह अधिस राक्षी अधिस रासी द्रभमान मैं अधिस भारत सब्सक्राइब में यह विए अधिस है यह सब्सक्राइब और बनौन तर तीन अन्तर इसमें दिये गे हैं並ogul अच्छी तरगे से याद कर लेना आपका ये वाला क्वेशन कंप्लेट हो जाता है पंद्रवी नमर का क्वेश्चन है आपका द्रमान तथा भार में क्या अंतर है और इसके बाद एक पिंड हर एक अन्य पिंड को एक बल से आकर्शित करता है ना जैसे हम गृत्व कर लेंगे अच्छी तरगे से बहुत ही इंपोटेंट है आपका अच्छी तरगे से कर लेना है इसके बाद है आपका अगला कोश्चन देखिए 16 नमर कोश्चन नीचे दिया गया है का द्रभ्यमान सूला गुड़ें दस किखाते 24 किलोग्राम यह उसकी तरज्जा इतनी इतनी है मिमीटर है गृत्वी तरण का मन गयात कीजिए ना तो यह आपका दिया गया है यहां पर अगले पेज में देखिए यह रहेगा सका आंसर यहां पर रहेगा है यह रहेगा सका स्लूशन शार्ट होता है यह प्रकास यह दिखेंगे पूरा शलूशन यहां पर देख सकते हैं इसका फुल सलूशन भीसे कमप्लेट कर लिजिएगा यहां तक इसका पूर्य सुलूशन दिया गया है मैंना 9.8 मीटर पर ते 2 इसकंड इर आंसर आजाए गां यह कंप्लीट प्रत्वी पर इसका बहार कितना होगा तो यह रहेगा यह रहेगा पूरा यहां पर दिया गया तो यह आप याद रखी के चंद मां पर यह प्रत्वी पर यहां पर 98 न्यूटन हो गया तो यह रहेगा इसका आंसर कंप्लेटली आंसर दिया गया है बिल्गोल आपके शोलवे नंबर के क्वेश्चिन का अथवा का सोलवे का अथवा है यह इसका आपका माईट्रो कॉंडिया को कुसिका का बिजली घर क्यों कहते हैं य पूरा और कम्प्लेटली आंसर दिया गया है को सिका में माईट्रो कुंड्रिया में ही भोज प्रतादूं का उक्सिक्रा होता है यान कि बहांपे उर्जा मोगत हो दिया है इस प्रकास यह प्रकास से डाइग्रम बना लेना है और पादप कोसिका थोड़ी बड़ी हो यह जन्तु कोसिका रहेगा इसे बना लिजेगा आगे कुस्चन भी आपका इसी में देखे इसके बाद आपका कोश्चन इस इह कंप्लीट कर लेंगे यह नहीं छोड़ा है इसके पाद आप देखेंगे आपका अगला question दिया गया था इसमें Amoeba भोजन कैसे प्राप्त करता है यह आपका अत्वा वाला था कितने नमर का 19 भी नमर का अत्वा है न Amoeba भोजन कैसे प्राप्त करता है तो यह रहेगा इसका complete answer देख सकते हैं स्क्रीन पर आपको दखाई दे रहा होगा अमीबा जो है अमीबा एक एक कोसी की जीव है यह है एंडुसाइटोट्स द्वारा भोजन ग्रहन करता है तो यह रहेगा इसका पूरा answer जो की खादर रस्धानी भोजन से भरी होती है इसमें प्राप्त करता है इस प हमारे देनक जीवन में उर्जा का क्या महत्तों है इसका completely answer आप देख लेंगे पूरा आंस दिया गया है जीवन उर्जा के सरूंतों से हमारे जीवन सफल हो गया है सरल हो गया है ना उर्जा किसी राष्ट की विकास प्रक्रिका एक महत्वन पहलू है हमारे देनक जीवन मू तो बही इसका आंसर यहां पर complete रहेगा इसा अठारवी नमर के question का हमारी दिन इक जीवन में इसके बाद इसका अथवा दिया गया है एक किलोवाट में कितने जूल होते हैं यहां पर पूरा complete यहां पर इतना दिया गया है इसे अच्छी तरहें से याद कर लेंगे इसके पर मैं फिर से बता देता हूं आपको स्वा नमर की पूछा गया है और Ro onze ते यह आपका रहेगा जनतुकुर्षिका का चेत्र यह जनतुकुर्षिका का चित्र रहेगा और साथ में इसका अंडर 느끼सा देखंगे यहाँस धाधं यह रहे आंडर भाध गरता है यह रहे नम्मर का question है देखे डॉल्टन के परमानु सिध्धान्त के प्रमुक बिंदू लिखिए तो यह question रहेगा आपका यहां पर देखे यह दिया गया है आपका डॉल्टन के परमानु सिध्धान्त के प्रमुक बिंदू क्या है तो यह रहे को बिंदू जो कि उन्होंने कही थे तो सारा कशारा solution बताया है बस एक question रह गया वह भी अभी देख लीजिए देखिए निमलखत के सूत्र लिखे इसका question इसके नीचे ही दिया गया है ठीकिए मैं खाने में यह रहाँ आपका अनिमलखत के सूत्र लिखे sodium oxide और Aluminium Oxide sodium sulfide calcium carbonate इन सब का सूतर लिखना आपको देखिए sodium oxide aluminum oxide और sodium देखिए देख सकते हैं स्कुन दखाई दिर और आपका sodium यह कल्सियम कर्मोनेट इनका सूतर लिखना आपको देखिए sodium एक्साइड कर यह आपका सूत रहा और सूडियम सलपाइड का रहा है केलlishen का Making सब्सक्राइब का सीए को एक स्कायर से इन्हार पूरा गशानि有點 डि कि इसके так यह था इसक बाद 21 अनर्फ स्केस्पन है आपको सैकल कि लोम मीटर प्रती घंटे किरफतार से कहां पर जाती है से घंटे की घटकर 60 km पर ती घंटा हो जाती है बसका तुरण गयाद कीजिए तुरण आपको निकाला है तो तुरण गयाद करने के लिए हमें देखना हुगा है यह कोश्चन इसका आंसर दिया गया है आपका इसक आत्वा वाला कोश्चन सा आपका एक बस्तू 16 свое Biz दो जो की दिया चाहार से करती एक बार चाल कितनी है जाती है पर दूसरी दो से कर चली एक जाती आपका एकला answer आस्का completely answer यहां पर दिया गया है यह answer आप सामने इसका चितर दिया आ है बनाएंगे बहुत ही सबसे बनाना है एक नहीं सकते आपको बहूंआ थोड़ी थोड़ी लाइन सिख कर देंगे टेड़ीशी वस एक एंद्रक हो जाए इसमें साइटो प्लास्म है और सार को लेमा यह रहेगा आपका तो यह रहेगी अर्यखत पेसी इसे बना लेंगे चित्र को इसके बाद आगला कॉश्चिन आपका दिया गया है कि अर्यखत प प्रिस्थ शुकार्ट का नाम के चित्रवाड हैं यह रहेगा पूरा प्लिक अंसर का यहां पर देख सकते हैं da कष्अ कौन से पॉर्ष होती है संभौन होग यहां पैंहें होती है क्योटिकल मेटाजाइलमCon Heil तो फ्लोम जाइलम इसमें सब होता है कि यहां तक आपके सारे के सारे जो हैं वो complete हो चुके हैं तो आपको जो भी क्वेश्चन में डाउट है कमेंट बक्स में बताएगा और इसी प्रकार से आपको अगले पेपर के लिए हम पूरी हल्प करेंगे पूरे पूरे कोशन बताएंगे तो चैनल को सब्सक्राब कर लूँ वीडियो को लाइक कर दूँ टेलीग्राम गुरूप को जैन कर लेना है थैंक्स पर आज ही मिलते हैं अगले वीडियो में सभी के आंसर तैयार कर लेना और जल्दी से अगले वीडियो के लिए तैयार रहू